नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका Public Asia News में। मैं हूं आपके साथ निशांत वत्स और अब वक्त हो गया है देश की बड़ी खबरों से आपको रूबरू कराने का। पहली खबर की ओर चलते हुए आपको बता दें, पड़ोसी मुल्क पाकिस्तान से आ रही है पीएम मोदी के लिए राखी। आपको बता दें, पाकिस्तानी मुल्क कमर मोहली शेख इस साल अपने भाई प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को राखी बांधने के लिए तैयार हैं। वह रक्षाबंधन के मौके पर दिल्ली आएंगी। शेख ने इस साल राखी खुद से तैयार की है, जो देखने में काफी खूबसूरत है। उन्होंने उनके लिए खास तौर पर लाल रंग की राखी बनाई है। बता दें, शेख पिछले 30 साल से हर साल पीएम मोदी को राखी भेजती हैं। और अगली खबर की ओर चलते हुए आपको बता दें, हैदराबाद में 16 साल की एक नाबालिग लड़की के साथ सामूहिक दुष्कर्म का मामला सामने आया है। आरोप है कि कुछ युवक नाबालिग के घर में जबरन घुस गए, चाकू की नोक पर उसके भाई को बंधक बना दिया। इस दौरान तीन आरोपियों ने बारी-बारी से नाबालिग के साथ दुष्कर्म किया। आरोपी की तलाश की जा रही है। तीसरी खबर आ रही है, कर्नाटक के दिकैरी शहर में एक मेडिकल कॉलेज में महिला छात्रावास के परिसर में अश्लील हरकत करने के मामले में एक युवक को गिरफ्तार किया गया है। पुलिस के अनुसार आरोपी अपनी बाइक पर आकर छात्रावास में महिला को परेशान करता था और अक्सर अश्लील हरकतें करता था, जिससे छात्रों में भय और दहशत पैदा हो जाती थी। कॉलेज के छात्रों में सोमवार को विरोध प्रदर्शन किया। और अगली खबर की ओर चलते हुए आपको बता दें, सपा नेता आजम खान ने 2017 के हेट स्पीच मामले में सुप्रीम कोर्ट का दरवाजा खटखटाया। उनकी याचिका पर अब 23 अगस्त को सुनवाई होगी। मामला 2007 में पूर्व मुख्यमंत्री मायावती के खिलाफ अपमानजनक भाषण देने का है। इस मामले में कोर्ट ने आजम को आवाज के नमूना देने का आदेश दिए हैं, जिससे उन्होंने शीर्ष अदालत में चुनौती दी है। और आखिरी खबर की ओर चलते हुए आपको बता दें, आईआईए के पूर्व प्रोफेसर आरसी कपूर ने कहा कि कि चंद्रयान तीन हर तरह से सुसज्जित है और इसकी लैंडिंग निर्धारित तरीके से सफल होगी। उन्होंने कहा कि भारत की तीसरे चंद्र मिशन के लैंडर और रोवर को चंद्रयान दो की विफलता की सीख से बनाया गया है। इसके अनुसार चंद्रयान तीन तेईस अगस्त को लगभग छह बजकर चार मिनट पर चंद्रमा पर उतरने के लिए तैयार है। ऐसी देश की ताजा अपडेट्स के लिए जुड़े रहे हमारे साथ और हमारे Channel को Subscribe करना ना भूलें। नमस्कार।